से आप सभी लोगों का। दोस्तों, पिछले कुछ समय से अपनी क्लास कुछ टेक्निकल रीजंस के कारण नहीं हो पा रही थी, तो उम्मीद करता हूँ अब से हमारी क्लासेस रेगुलर चलेगी। तो आप लोग बने रहिएगा, घबराइएगा नहीं। कई विद्यार्थी सोच रहे होंगे कि शायद अब क्लास लगेगी कि नहीं लगेगी, लेकिन मैं उन लोगों को बताना चाहूँगा कि कुछ समय से कुछ टेक्निकल रीजन आ गए थे जिसके कारण अपनी क्लास नहीं हो पाई थी, लेकिन अब से अपनी रेगुलरली क्लास रहेगी। चलिए आइए शुरुआत कर लेते हैं। सरलीकरण SIMPLIFICATION का जो टॉपिक था कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पर एक एक सौ यानी सौ तक के क्वेश्चन हो चुके थे, एक एक सौ एक से आज हम लोग शुरू करेंगे। ठीक है, चलिए, तो जो लोग नए जुड़े हैं उन लोगों को बता देते हैं कि हम लोग कर रहे हैं दिल्ली पुलिस की, DELHI POLICE CONSTABLE की तैयारी के लिए PINNACLE MATH BOOK का कंप्लीट सॉल्यूशन। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर देखिए मेरे पास है ये क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन अपने पास आ चुका है, इसका क्या रहेगा सॉल्यूशन आइए देख लेते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले ऐसे सवालों को क्या करना है। यहाँ पर ऑफ का मतलब क्या होता है, गुणा होता है, याद रखना ऑफ का मतलब गुणा होता है। तो मैं लिखूंगा यहाँ 0.2 और यह आ चुका भाग, यहाँ 2 से 2 कट जाएगा तो 1/3 आ जाएगा, माइनस एक गुणा, मुझे बताओ 2 का भाग 2 में देंगे तो कितना आएगा, 1 आ जाएगा। मुझे बताओ माइनस है, इसके आगे इस तरफ केवल भाग वाला चिन्ह पहले प्रायोरिटी में आता है, इसलिए हम लोगों ने भाग दे दिया, नहीं तो हम लोग यहाँ आके दे सकते थे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नीचे लिखूंगा ऑफ का मतलब गुणा, जहां पर 2 से 2 कट जाएगा तो 0.2 गुणा 2 भाग 1/3 माइनस 2 गुणा 1/2 भाग 1/4, ये है अपने पास। ठीक है, अब देखो यहाँ से जब आप इस भाग को गुणा में बदलेंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पर 0.2 गुणा 3 ऊपर और 1 नीचे, तो 3 आ जाएगा माइनस का 1, और 0.2 गुणा 2 भाग को गुणा में बदलेंगे तो क्या आएगा, 3/1 आ जाएगा, और 2 गुणा 1/2 गुणा 4/1 आएगा। ठीक है, अब बताएं यहाँ से क्या आएगा, देखो यहाँ से 0.6 आ जाएगा, 0.6 माइनस एक बटे में क्या आ जाएगा, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, एक पॉइंट दो, और 2 से ये 2 कट जाएगा तो क्या बचेगा, केवल 4 बचेगा। तो आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर कुल मिला के एक में से 0.4 जाएगा तो माइनस के जीरो पॉइंट सॉरी एक में से माइनस एक में से 0.6 घटाएंगे तो माइनस के 0.4 बचेगा, और 4 में से 1.2 घटाएंगे तो माइनस के 2.8 बटेगा बचेगा।
ये माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, एक पॉइंट से एक पॉइंट हट जाएगा, तो मेरे पास बचेगा चार बटे अट्ठाईस, चार सात अट्ठाईस यानी एक बटे सात आ जाएगा। यहाँ पर क्या रहेगा, एक बटे सात, ये अपना होगा। क्लियर हो चुका है। चलो अब अगले देखिए, अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि छोटे ब्रैकेट को हल करना है। छोटे ब्रैकेट को हल करना है तो आप लोग देखिएगा यहाँ पर तीन का भाग जब बहत्तर में देंगे तो तीन का भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, चौबीस बार जाएगा। फिर यहाँ पच्चीस में से किसको घटाएंगे, चौबीस को घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो मैं लिखूंगा दस माइनस तीन सौ अठहत्तर भाग सिक्स ऑफ सिक्स ऑफ नाइन, ठीक है, माइनस, अब देखिए इस पूरे ब्रैकेट का जो मान आया है वो एक आया है, ये ध्यान रख लेना। देखिए यहाँ पर दस आ जाएगा माइनस मैं ऑफ की स्थान पर क्या लिखूंगा, गुणा, तो तीन सौ अठहत्तर भाग छः नाम चौवन होता है, माइनस का एक होता है, तो दस माइनस तीन सौ अठहत्तर बटे में क्या आएगा, चौवन आएगा, माइनस का एक आएगा, ये ध्यान रख लेना। मुझे बताएं यहाँ क्या लिखूंगा, दस माइनस चौवन का भाग दूंगा तो कितनी बार जाएगा, ठीक है, चौवन का भाग देंगे तो ये जाएगा सात बार जाएगा, सात माइनस एक आ जाएगा, कितना आ जाएगा, सात माइनस एक आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या आएगा, देखिए यहाँ पर दस माइनस सात में से एक गया तो कितना आ जाएगा, छः, तो बताएं दस में से छः गए तो कितना आएगा, चार, और ये चार जो आएगा वो मेरा आ जाएगा यहाँ पर ए ऑप्शन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ए ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगले सवाल में, अगला जो सवाल है वो हमारे पास आ चुका है यहाँ पर। मुझे बताओ छः में से चार गए तो क्या बचेगा, दो बचेगा, तो मैं लिखूंगा यहाँ बहत्तर माइनस बीस और दस माइनस छः माइनस का क्या बचेगा, दो बचेगा, ये बचेगा। और देखिए यहाँ पर बहत्तर आएगा ही आएगा, माइनस बीस आएगा ही आएगा, और ये दस आएगा, छः में से दो गए तो क्या बचेगा, चार, ये चार बच जाएगा। बहत्तर माइनस बीस, और मुझे बताओ यहाँ दस में से चार गए तो क्या बचेगा, छः बचेगा। बहत्तर माइनस बीस में से छः गए तो क्या बचेगा, चौदह। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, देखिए यहाँ पर कुल मिला के 58 मेरे पास आंसर आ जाएगा। कौन सा आंसर आ जाएगा, बी ऑप्शन आ जाएगा। 58 मेरे पास इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर है, ओके। फिर से देखिए आगे वाले सवाल में देखिए यहाँ पर, यहाँ पर सबसे पहले एक तो इस ब्रैकेट को अलग हल करना है और इस ब्रैकेट को अलग हल करना। मुझे बताओ इस ब्रैकेट, बड़े ब्रैकेट में छोटा ब्रैकेट है, आठ में से पाँच गए तो क्या बचेगा, तीन बचेगा। मैंने लिखा यहाँ सत्रह प्लस तीन गुणा पाँच, आपने देखा यहाँ पर मैंने जो लिखा अब देखिए यहाँ पर इस ब्रैकेट के अंदर सबसे पहले हम लोगों को हल करना है, यहाँ पर भाग को, डिवाइड को हल करना है। डिवाइड को सोल्व करने के लिए सबसे पहले छः से डिवाइड करूंगा 48 के अंदर कितनी बार जाएगा, आठ बार जाएगा, प्लस फिर बारह इंटू दो, बारह इंटू टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा। ठीक है, मुझे बताओ पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, सत्रह प्लस पंद्रह आ जाएगा यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर चौबीस सॉरी पच्चीस माइनस आठ प्लस चौबीस ये रहेगा मेरे पास, ये रहेगा। तो सत्रह प्लस पंद्रह कितने हो जाते हैं, बारह, और ये हो जाएंगे मेरे पास देखिए दो बत्तीस हो जाएंगे। मुझे बताओ चौबीस और पच्चीस कितने हो जाएंगे यहाँ पर, उनचास माइनस आठ, बत्तीस प्लस इकतालीस, ये आ जाएगा यहाँ पर सेवेंटी थ्री, यानी कितना आ जाएगा सेवेंटी थ्री का मतलब कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। ए ऑप्शन यहाँ पर आंसर आ जाएगा। ठीक है, ए ऑप्शन आंसर आ जाएगा। अगला जो सवाल है वो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये सवाल है यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर ये ब्रैकेट आ जाएगा बारह, नौ में से छः गया तो कितना आएगा तीन प्लस आठ, और सोलह में जब चार का भाग देंगे तो कितना आएगा चार, और देखिए यहाँ पर तीन में से देखिए कितना है, देखिए यहाँ पाँच और चार कितने होते हैं नौ, ये देख लीजिए यहाँ पाँच माइनस के हैं और चार भी माइनस के, माइनस के नौ हो चुके हैं, तीन का भाग देंगे तीन चौक बारह प्लस आठ माइनस का चार आएगा आएगा, तीन में से छः गए तो माइनस का छः बचेगा। अब मुझे बताओ आठ और चार कितने होते हैं, बारह होते हैं, यहाँ पर चार माइनस माइनस प्लस के हो जाएंगे तो बारह और छः कितने हो जाएंगे अठारह, अठारह में से चार गए तो कितना बचेगा यहाँ पर चौदह बच जाएगा। कौन सा आंसर रहेगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन आ जाएगा इसका। और फिर देखिए अगला जो सवाल है फिर से देखिए यहाँ पर ये रहा अगला सवाल हमारे पास में है, यहाँ पर ये मंजिला ब्रैकेट ये लगा देता हूँ, क्या आएगा देखो यहाँ पर नौ भाग पाँच माइनस पाँच भाग, मुझे बताओ छः में से सात गए तो क्या बचेगा, माइनस का एक आएगा, गुणा में क्या आएगा आठ प्लस का नौ, बटे में क्या आएगा देखिए यहाँ पर ऑफ का मतलब क्या आ जाएगा गुणा, चार प्लस चार गुणा चार भाग सोलह हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग, यहाँ नौ भाग पाँच माइनस, देखिए माइनस का भाग देंगे पाँच के अंदर, पाँच के अंदर किसका भाग देंगे माइनस एक का, तो मेरे पास आएगा माइनस का पाँच आएगा, ये ध्यान रख लेना। तो इसका भाग जब इसमें देंगे तो माइनस का पाँच ही आएगा, फिर क्या करेंगे गुणा करेंगे, प्लस का आठ है ही है यहाँ पर, प्लस का नौ, सॉरी मुझे बताओ चार प्लस चार मल्टीप्लाई, मुझे बताओ चार बटे सोलह में लिखूंगा, यहाँ पर चार बटे सोलह लिखूंगा, चार से काटूंगा चार चौक सोलह आ ही जाएगा, फिर यहाँ चार से और चार कट जाएगा, क्या बचेगा, एक बचेगा, ये बच जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए आगे, आगे देखिए यहाँ नौ तो ऐसे कैसे रहेगा ही रहेगा, और मुझे बताओ भाग ऐसे कैसे रहेगा ही रहेगा, आठ पंजे चालीस माइनस का माइनस माइनस किसका हो जाएगा, प्लस का, प्लस का नौ आ जाएगा, बटे में चार प्लस एक कितना हो जाएगा, पाँच, नौ भाग चालीस और नौ कितने होते हैं, उनचास, उनचास और पाँच कितने होते हैं, चौवन, बटे में कितना आ जाएगा, पाँच, नौ बटे चौवन, नौ छः की चौवन, क्या आएगा, एक बटा छः, तो एक बटा छः बटे में क्या आएगा, पाँच आएगा, क्या आ जाएगा बताओ, छः नीचे ले जाएंगे तो क्या आएगा, एक बटा तीस हो जाएगा, क्या आ जाएगा, एक बटे तीस आएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो एक बटे तीस का मतलब क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, क्लियर है। यहां लिख दिया मैंने तीन प्लस, यही सवाल है, एक प्लस एक बटा दो माइनस तीन माइनस दो का भाग देंगे आठ में तो कितनी बार जाएगा, चार बार जाएगा, प्लस एक बटे तीन प्लस दो बटे पाँच, ये आएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर तीन प्लस एक प्लस एक बटा दो माइनस तीन में से चार गए तो क्या बचेगा, माइनस का एक बचेगा, प्लस का एक बटे तीन प्लस दो बटे पाँच, ये आएगा। मुझे बताओ यहाँ तीन प्लस क्या आ जाएगा, एक प्लस एक बटे दो और माइनस माइनस किसका हो जाएगा, प्लस का एक हो जाएगा, प्लस का एक बटे तीन प्लस दो बटे पाँच आ जाएगा, ये ध्यान रखना। कितना आ जाएगा देखो यहाँ तीन प्लस एक और एक कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, प्लस एक बटे दो प्लस एक बटे तीन प्लस दो बटे पाँच आएगा, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद मुझे बताओ यहाँ देखिए, यहाँ जैसे ही मैं ब्रैकेट को हटाऊंगा तो तीन इस दो के साथ जुड़ जाएगा, कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, पाँच प्लस एक बटे दो प्लस एक बटे तीन प्लस दो बटे पाँच, ये हो जाएगा। बताएं यहाँ से एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा, तीस हो जाएगा, और जब तीस हो जाएगा तो एक है बटे में, भाग देंगे तो कितना आएगा, डेढ़ सौ आ जाएगा, दो का भाग देंगे पंद्रह आएगा, तीन का भाग देंगे तो दस आ जाएगा और पाँच का भाग देंगे बारह आ जाएगा। कुल मिला के जो फाइनली आंसर आ जाएगा ऐड करेंगे तो एक सौ सत्तासी बटे तीस, तो ये रहेगा मेरा आंसर। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर सबसे पहले ऑफ को गुणा करेंगे, ऑफ को गुणा करेंगे, ऑफ को गुणा करेंगे, ठीक है। तो यहाँ एक को एक से गुणा करेंगे एक आ जाएगा, दो को तीन से गुणा करेंगे छः आ जाएगा, माइनस यहाँ दो को चार से गुणा करेंगे आठ आएगा और तीन को पाँच से गुणा करेंगे पंद्रह आ जाएगा, प्लस चार भाग सात प्लस तीन को सात से गुणा करेंगे इक्कीस आ जाएगा और भाग दो आ जाएगा, एक बटा छः माइनस आठ बटे पंद्रह प्लस चार बटे सात प्लस इक्कीस बटे दो आ जाएगा। अब मुझे बताओ यहाँ से एलसीएम लिया जाएगा तो कितना आ जाएगा बताओ, यहाँ पर यहाँ पंद्रह सात दो और छः का एलसीएम क्या आ जाएगा, दो सौ दस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दो सौ दस आ जाएगा। कितना आएगा, छः से भाग देंगे छः तीन अट्ठारह और तीन छः पंजे तीस, पंद्रह का भाग देंगे पंद्रह एकम पंद्रह एक और छः पंद्रह चौकू साठ, चौदह अंटे एक सौ बारह, सात तिया इक्कीस, तीस को चार से गुणा करेंगे एक सौ बीस, दो का भाग देंगे एक सौ पाँच, एक सौ पाँच को इक्कीस से गुणा करेंगे इक्कीस पंजे एक सौ पाँच, इक्कीस और एक बाईस, ये आ जाएगा। अब देखिए यहाँ से अगर मैं इसको हटाऊंगा यहाँ से तो प्लस का आठ बच जाएगा, यहाँ पर प्लस आठ और पैंतीस कितने होते हैं, तैंतालीस। हम लोग इसमें ऐड कर देंगे तो तैंतालीस प्लस बाईस सौ पाँच मेरे पास है, बटे में दो सौ दस रहेगा ही रहेगा, जिसको और ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा मेरे पास आठ चार दो और दो बटे में दो सौ दस। जब हम इसको काटेंगे तो किससे काटेंगे, दो सौ एक एक दो चार बटे में क्या आएगा, एक जीरो पाँच आएगा। मेरे पास ये जो आंसर रहेगा वो कौन सा होगा, ए ऑप्शन होगा, ए ऑप्शन आंसर रहेगा। फिर ये रहा अगला सवाल मेरे पास, यहाँ पर है अगला सवाल क्या है, देखिए यहाँ पर दो गुणा सात, तो मेरे पास ये लिख दिया, लेकिन यहाँ ऑफ का मतलब क्या होता है, गुणा, चौरासी आ जाएगा, छप्पन आ जाएगा। देखिए चौदह को चार से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, छप्पन, भाग छप्पन लिखूंगा, माइनस पाँच भाग चार गुणा। अब देखिए ये ब्रैकेट है, नौ में से ग्यारह गए तो माइनस के दो तो बचेंगे बचेंगे, प्लस का दो माइनस के दो इंटू छः भाग आठ को तीन से गुणा करूंगा तो चौबीस आएगा। अब अगला नंबर जो आएगा वो भाग को हल करना होगा। किसको हल करना होगा, भाग को। तो भाग को हल करते हैं हम लोग यहाँ दो इंटू सात बटे छप्पन माइनस पाँच बटे चार गुणा माइनस का दो।
दो गुणा छः बटे चौबीस, ये ध्यान रखना। अब मुझे बताओ सातों आठों छप्पन आएगा, दो का भाग देंगे तो कितना आएगा, एक बटा चार, और दो का भाग देंगे तो क्या आएगा, दो आएगा, तो माइनस माइनस प्लस आएगा, पाँच बटे दो आ जाएगा, प्लस का दो, और यहाँ पे छः दूनी बारह, बारह दूना चौबीस, माइनस का एक बटा दो। फिर से देखिए हम लोग क्या लेंगे यहाँ पर, इतना करने के बाद में भी हमें एलसीएम लेना पड़ेगा, दो दो चार का एलसीएम लेंगे चार, चार एकम चार, एक आएगा, दो दूनी चार, पाँच से गुणा करेंगे दस, और यहाँ एक आएगा तो चार आएगा, चार दूनी आठ, दो दूनी चार दो, ठीक है, दस और आठ अठारह और एक उन्नीस, उन्नीस में से अगर मैं दो घटा दूंगा तो क्या बचेगा बताओ, सत्रह, सत्रह का मतलब होगा चार चौक सोलह, चार सही एक बटा चार, ये आंसर आएगा चार सही एक बटा चार। कौन सा आंसर रहेगा, बी ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। फिर देखिए अगला सवाल, यहां पर हमारे पास अगला सवाल है। सबसे पहले ऑफ को हल करेंगे यहां पर, तो तैंतालीस प्लस सात चौक अट्ठाईस होता है, चार दूनी आठ आएगा, माइनस के सात आएगा, और यहाँ पर आठ नाम बहत्तर आएगा, नौ गुणा दो पॉइंट पाँच माइनस का नौ बटे आठ, ऑफ का मतलब क्या होगा, गुणा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, चार बटे तीन माइनस आठ बटे नौ, नौ एलसीएम आएगा, तीन तिया नौ, चार तीन बारह, नौ एकम नौ, आठ से गुणा करेंगे आठ, तो कितना आ जाएगा, बारह में से आठ गए तो क्या बच गया, चार बटे नौ, ये ध्यान रखना। कितना आ जाएगा, देखिए सात कम कर देंगे तो यहाँ एक आ जाएगा, कितना आ जाएगा बताओ, चौवालीस बटे में पच्चीस नाम दो सौ पच्चीस, बाईस पॉइंट पाँच आ गया है, नौ से नौ कट जाएगा, चार दूनी आठ माइनस का एक बटा दो, कितना आ जाएगा, चौवालीस बटे बाईस पॉइंट पाँच माइनस जीरो पॉइंट पाँच, ये आ जाएगा चौवालीस बटे बाईस आएगा, जिसका बाईस का भाग देंगे चौवालीस में कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा। तो फाइनली जो आंसर रहेगा वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा। फाइनली जो आंसर आएगा वो कौन सा हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर क्या आएगा, ऑफ आएगा, क्या आएगा, ऑफ आएगा। क्लियर है। चलिए तो क्या आएगा बताओ, यहाँ पांच भाग ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा, दस इंटू दस कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा।
कितना हो जाएगा, दस इंटू दस कितना हो जाएगा, सौ, गुणा में क्या हो जाएगा, चार प्लस चार भाग ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा, चार चौक सोलह गुणा दस, दस में से चार गए तो कितना आएगा, छः भाग सोलह गुणा चार। मुझे बताएं यहाँ से, अब देखिए यहाँ पर इसका भाग दे देंगे, पाँच बटे सौ आ जाएगा, गुणा में चार आ जाएगा, प्लस चार बटे कितना हो जाएगा, चार बटे सोलह गुणा में क्या आ जाएगा, दस, प्लस का मुझे बताओ यहाँ छः बच गया, छः में किसका भाग देंगे, सोलह गुणा चार, ये रहेगा। अब बताएं यहाँ से पाँचों का बीस, बीस पंजे सौ, एक बटा पाँच ही आएगा, और चार चौक सोलह, दो से काटेंगे पाँच, दो दूनी चार, पाँच बटे दो आ जाएगा। फिर क्या आ जाएगा, देखो चार से काटेंगे चार चौक सोलह, छः बटे चार, दो से काटेंगे क्या आएगा, तीन बटे दो। क्लियर है? मुझे बताओ यहाँ पर एलसीएम क्या आएगा, एलसीएम कितना आएगा, दस, पाँच दूनी दस, कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, दो पंजे दस, पाँच से गुणा करेंगे पच्चीस आ जाएगा, दो पंजे दस, पाँच तीन पंद्रह आ जाएगा, ये रहेगा। इस तरीके से हमारे पास जो आंसर आएगा पच्चीस और पंद्रह कितने होते हैं, पच्चीस और पंद्रह होते हैं चालीस, चालीस और दो कितने होते हैं बयालीस, बयालीस बटे दस करूँगा मैं, जिसको और काटेंगे हम लोग तो इक्कीस बटे पाँच आएगा। तो कुल मिला के यहाँ पर ऑप्शन मैच करा है, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है यहाँ पर, देखिए सबसे पहले ऑफ को हल करेंगे, ऑफ का मतलब गुणा होता है, अठारह भाग बानवे भाग आठ दूनी सोलह प्लस चार तीन बारह और एक तेरह बटे चार, ये रहेगा। इसके बाद देखिए अठारह भाग यहाँ बानवे के अंदर किसका भाग देंगे, सोलह का भाग देंगे, बानवे बटे सोलह आ जाएगा, बानवे बटे सोलह आ जाएगा प्लस तेरह बटे चार आ जाएगा। अब देखिए यहाँ <clears throat> अठारह भाग एलसीएम क्या आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। अब बानवे बचेगा ही बचेगा, चार चौक सोलह, चार बचे तेरह चौको बावन, ये रहेगा। ठीक है, इसके बाद देखिए यहाँ पर आके अठारह भाग कितना आ जाएगा, चार आई जाएगा, नौ और पाँच चौदह बटे में सोलह। भाग को हम लोग किस में बदलेंगे, गुणा में, तो सोलह ऊपर और एक सौ चौवालीस नीचे। ठीक है, तो यहाँ आएगा सोलह नाम एक सौ चौवालीस। ठीक है, और नौ का भाग दें, नौ दूनी अट्ठारह, तो कुल मिला के मेरे पास जो आंसर आया है यहाँ पर वो आएगा दो आंसर रहेगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा।
फिर यहाँ पर अगला क्वेश्चन है मेरे पास। सबसे पहले हम लोग करेंगे, देखिए इस सवाल के अंदर छोटे ब्रैकेट को हल करेंगे। यहाँ छोटे ब्रैकेट है, मंझला ब्रैकेट है, इसमें छोटा ब्रैकेट है, तो मैं यहाँ पर सोल्व करूँगा। देखिए यहाँ छोटे ब्रैकेट का मतलब है दो, चार के अंदर दो का भाग देंगे तो कितना आएगा, दो आएगा। मल्टीप्लाई, यहाँ ब्रैकेट आएगा ही आएगा, ऑफ का मतलब क्या आएगा, गुणा आएगा, तो दो माइनस चौबीस आ जाएगा, ब्रैकेट भाग दो आ जाएगा और ये ब्रैकेट बंद हो जाएगा। प्लस यहाँ क्या आएगा, पहले भाग देना पड़ेगा, छः गुणा एक बटे तीन, ये भाग आएगा माइनस का पाँच आएगा, माइनस का पाँच रहेगा, माइनस का पाँच ये रहेगा, ठीक है। तो मुझे बताओ दो आएगा यहाँ पर, यहाँ पर क्या आएगा दो, चौबीस के अंदर दो का भाग देंगे तो कितना आएगा, बारह आएगा, प्लस तीन दूनी छः, क्या आएगा दो, दो को एक से गुणा करेंगे दो ही आएगा, ठीक है, दो को एक से गुणा करेंगे दो ही आएगा। यहाँ पर क्या आएगा दो गुणा दो में से बारह गए तो क्या आएगा बताएं, यहाँ पर दो में से बारह गए तो देखिए यहाँ पर माइनस का दस आएगा, माइनस का दस आएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए ये दो आ चुका, दो में से बारह गए तो यहाँ पर ब्रैकेट हट जाएगा और माइनस का क्या आएगा, माइनस का दस आएगा, ये बड़ा ब्रैकेट आ जाएगा। इसके बाद में हमारे पास ये बचता है कि आप पहले मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस का बीस हो जाएगा, प्लस का दो हो जाएगा। अब माइनस का बीस में से दो गए तो क्या बचेगा, ये देख लीजिए आप लोग, ठीक है। तो माइनस का बीस आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, इतना कर लेंगे हम लोग। माइनस के बीस में से दो गए तो माइनस के अठारह आएंगे, क्या आएंगे, माइनस के अठारह आएंगे, माइनस के अठारह और माइनस के पाँच ये आ जाएंगे, माइनस के तेईस आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर या तो आप लोगों को देखिए यहाँ करेक्शन करना पड़ेगा, ठीक है, या तो करेक्शन करना पड़ेगा या क्वेश्चन के अंदर थोड़ी मिसप्रिंट है तो ये देख लेना, ठीक है। तो हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर देखिए चार दूनी आठ, आठ और तीन कितने होते हैं, ग्यारह, ग्यारह बटे चार है। छः एकम छः, छः और पाँच कितने होते हैं, ग्यारह बटे छः होते हैं, भाग ये हो जाएगा। सात बटे आठ रहेगा ही रहेगा, गुणा में एक बटा तीन प्लस एक बटा चार रहेगा रहेगा प्लस, मुझे बताओ यहाँ इसको ब्रैकेट को हल करना पड़ेगा, तो एक काम कर लेते हैं, यहाँ हल ही कर लेते हैं हम लोग। यहाँ पर यहाँ एलसीएम कितना आया बारह, तीन का भाग देंगे चार बार, चार का भाग देंगे तीन बार, तो मेरे पास आएगा सात बटे बारह आ जाएगा ब्रैकेट का मान, प्लस पाँच बटे सात भाग तीन बटे, देखो यहाँ पर ऑफ का मतलब क्या होता है गुणा, तो एक काम करते हैं इसे भी हल कर लेते हैं हम लोग, यहाँ पर लगे हाथ कर ही लेते हैं। यहाँ पर तीन को तीन से गुणा करेंगे नौ और सात को चार से गुणा करेंगे अट्ठाईस, और ऑफ का मतलब क्या होता है गुणा, पाँच से पाँच कटेगा क्या आएगा तीन बटे चार, ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा, छः ऊपर जाएगा चार नीचे आएगा, छः बटे चार आएगा, भाग कितना आ जाएगा सात बटे आठ, गुणा में क्या आएगा सात बटे बारह, कितना आ जाएगा देखिए सात बटे बारह आ जाएगा, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। आप मुझे बताओ प्लस पाँच बटे सात, भाग को गुणा में बदलेंगे तो क्या आएगा अट्ठाईस बटे नौ माइनस तीन बटे चार, ये ध्यान रखना, ठीक है, ये रहेगा। अब यहाँ पर देखिए यहाँ क्या आएगा सात चौक अट्ठाईस आएगा, और क्या आएगा देखो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर हम इसको काट लेंगे तो क्या रहेगा देखो यहाँ पर क्या रहेगा, देखो दो से काटेंगे तो क्या आएगा तीन बटे दो, तो क्या आएगा तीन बटे दो, भाग को किसमें बदलेंगे गुणा में, तो क्या आएगा आठ बटे सात, गुणा में क्या आएगा सात बटे बारह, ये आ जाएगा। और यहाँ कितना आ जाएगा बताओ, यहाँ पर आ जाएगा बीस बटे नौ आ जाएगा, माइनस तीन बटे चार ये आ जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ से अगर हम लोग सोल्व करते हैं दो चौक आठ आ जाएगा और बारह से बारह कट जाएगा, सात से सात भी कट जाएगा, तो सीधा क्या बचेगा एक बचेगा, क्या बचेगा एक बचेगा यहाँ तक, तो यहाँ एक बच गया यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर इनको हल करना ज़रूरी है, ठीक है। तो बीस बटे नौ माइनस तीन बटे चार, एलसीएम लिया जाएगा तो कितना आ जाएगा छत्तीस आ जाएगा एलसीएम यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा छत्तीस और नौ चौक छत्तीस, चार दूनी आठ और चार नाम छत्तीस, नौ तीस सत्ताईस, ये रहेगा यहाँ पर। और देखिए यहाँ सत्ताईस अगर मैं यहाँ कम करता हूँ तो कितना बचेगा नौ प्लस अस्सी बटे में छत्तीस, कितना आ जाएगा नवासी बटे छत्तीस आएगा। क्लियर है, नवासी बटे छत्तीस, छत्तीस दूना बहत्तर, यानी कुल मिला के कितनी बार भाग गया दो बार गया, कितना शेष बच गया सत्रह बच गया, ठीक है। बटे में क्या आएगा छत्तीस आ जाएगा, दो सही सत्रह बटे छत्तीस, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर ये ब्रैकेट है, ये मेरा ब्रैकेट है, ठीक है, ये मेरा ब्रैकेट है, तो तीन गुणा दो भाग ऑफ का मतलब क्या हो गया गुणा, तीन दूनी छः गुणा तीन, ठीक है। मुझे बताओ यहाँ ऑफ का मतलब क्या होगा, गुणा हो जाएगा, तो पाँच प्लस पाँच गुणा पाँच भाग पच्चीस माइनस पाँच भाग ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा गुणा, यानी दस गुणा एक बटे पाँच प्लस दो भाग सात ऑफ दो, ये हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, पाँच दूनी दस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पाँच दूनी दस हो जाएगा, ठीक है। अब मुझे बताओ यहाँ कितना आएगा, तीन इंटू दो कितना हो जाएगा बताओ, यहाँ पर बटे में क्या आ जाएगा, छः गुणा तीन भाग, अब मुझे बताओ क्या आ जाएगा, पाँच प्लस पाँच गुणा पाँच भाग कितना हो जाएगा, पच्चीस माइनस पाँच, ठीक है, भाग दो प्लस दो भाग, भाग का मतलब ऑफ का मतलब होता है गुणा, सात दूनी चौदह, कितना आ जाएगा देखिए यहाँ पर कितना आ जाएगा, देखो यहाँ पर तीन बटा, देखिए यहाँ काट लेंगे हम लोग, यहाँ दो से काटेंगे दो तीन छः, तीन से काटेंगे तीन, तो क्या बचेगा तीन भाग, मुझे बताओ यहाँ से सोल्व करेंगे, यहाँ से हम लोग सोल्व करेंगे तो भाग को हल करेंगे, पाँच प्लस पाँच गुणा पाँच बटे पच्चीस माइनस पाँच बटे दो आ जाएगा, प्लस दो बटे चौदह लिखूंगा मैं यहाँ पर, दो बटे क्या लिखूंगा, चौदह लिखूंगा। देखो यहाँ से अगर हम लोग सोल्व करते हैं तो पच्चीस से ये पच्चीस कट जाएगा, तो तीन भाग पाँच प्लस एक माइनस पाँच बटे दो प्लस एक बटे सात, क्लियर है। तीन भाग क्या आ जाएगा, छः माइनस पाँच बटे दो प्लस एक बटे सात, ये क्लियर है। मुझे बताओ यहाँ से इतना क्लियर है, मुझे बताओ यहाँ से तीन भाग छः दूनी बारह, बारह में से पाँच गए तो कितना आएगा, बारह में से पाँच गए तो सात आएगा, कितना आएगा, बारह में से पाँच गए तो सात आएगा, सात बटे दो आ जाएगा प्लस एक बटे सात। अब गुणा में बदलेंगे तो तीन गुणा दो बटे सात करेंगे, एक बटा सात, ये आ जाएगा छः बटे सात प्लस एक बटे सात, कुल मिला के आया सात बटे सात, जिसका मतलब होता है एक आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन होगा, डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर, ये आ जाएगा पाँच भाग दो प्लस ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा तीन एक्स बटे में एक प्लस बारह, एक माइनस दो यानी क्या हो जाएगा दो माइनस दो एक्स प्लस दो एक्स बटे में एक माइनस एक्स बराबर पच्चीस बटे दो ये आएगा। मुझे बताओ यहाँ पाँच के अंदर दो का भाग देंगे, देखिए यहाँ पर और भी है तीन ऑफ है, तो सबसे पहले तो गुणा करेंगे, कितना आएगा पंद्रह भाग दो प्लस तीन एक्स बटे में क्या आएगा, देखिए यहाँ पर एक प्लस दो एक्स से दो एक्स कट जाएगा, यहाँ पर क्या आएगा बारह में अंदर दो का भाग देंगे, कितना आएगा बताओ, यहाँ पर बारह के अंदर दो का भाग देंगे तो बारह बटे वैसे दो बचा है और ये x ऊपर ही जाएगा वन माइनस एक्स, ये ध्यान रख लेना। क्या बचेगा बराबर पच्चीस बटे दो, इतना तो क्लियर है। इसके बाद देखिए यहाँ पर समझने की कोशिश करना, ये दो से काटेंगे दो छः की बारह, छः आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। पंद्रह बटे दो लिखूंगा यहाँ, पंद्रह बटे दो प्लस तीन एक्स बटे एक प्लस छः माइनस छः एक्स बराबर पच्चीस बटे दो, ये रहेगा। इतना क्लियर है। अब देखो यहाँ से ये एलसीएम आ गया है यहाँ पर। अब हमें देखिए यहाँ पंद्रह बटे दो को इधर लेके आना है, पंद्रह बटे दो को इधर लेके आना है, ला सकते हैं यहाँ से, ठीक है, ले आइए। क्या आ जाएगा देखिए यहाँ पर तीन एक्स बटे सात माइनस छः एक्स बराबर पच्चीस बटे दो माइनस पंद्रह बटे दो, तीन एक्स बटे सात माइनस छः एक्स बराबर क्या आएगा दो, और पच्चीस में से पंद्रह गए तो दस आएगा, दो का भाग देंगे तीन एक्स बटे सात माइनस छः एक्स बराबर क्या बचेगा पाँच, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तीन एक्स बराबर पैंतीस माइनस तीस, ये आ जाएगा, क्या आ जाएगा तीस एक्स, ये रह जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर अगर इसको मैं इधर ले जाता हूँ तो ये हो जाएगा तैंतीस एक्स बराबर पैंतीस, तो x बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पैंतीस बटे तैंतीस हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा पैंतीस बटे तैंतीस हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा।
दो माइनस एक बटे दो प्लस एक बटे चार प्लस एक बटा छः भाग, यहाँ लिख लीजिए तीन बटे चार माइनस एक बटे दो, और यहाँ पर क्या रहेगा, एलसीएम रहेगा, क्या रहेगा एलसीएम चार, तो तीन माइनस दो दूनी चार कितना आ जाएगा दो। तो मुझे बताओ एक बटा चार में लिख दूंगा, यहाँ पर क्या लिख दूंगा, एक बटा चार में लिख दूंगा, तो क्या आएगा दो माइनस, अब बताओ एक बटे दो ऐसे कैसे, एक बटा चार ऐसे कैसे, एक बटा छः ऐसे कैसे, गुणा में चार बटा एक ये रहेगा। ठीक है, अब मैं इसको काटूंगा, दो से दो दूनी चार, दो तिया छः, क्या आएगा दो माइनस एक बटे दो प्लस एक बटे चार प्लस दो बटे तीन, ये आ जाएगा। इतना कर लेंगे हम लोग यहाँ पर। इसके बाद देखिए यहाँ पर दो माइनस एलसीएम लिया जाएगा, कितना आएगा बारह आएगा, कितना आएगा बारह। दो का भाग दूंगा तो कितना आएगा छः, चार का भाग दूंगा तीन और तीन का भाग दूंगा तो तीन चौक बारह, चार दूनी आठ, ये आ जाएगा। तो दो माइनस कितना आ जाएगा आठ और छः चौदह, पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह बटे बारह। ठीक है, और मुझे बताओ बारह दूना चौबीस, चौबीस में से सत्रह गए तो क्या हो जाएगा सात हो जाएगा, कितना हो जाएगा सात, सात बटे बारह। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर, ए ऑप्शन हो जाएगा, ये ऑप्शन आंसर आएगा। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, ये सवाल है हमारे पास यहाँ पर। सबसे पहले देखिए यहाँ पर मुझे x का मान ज्ञात करना इस सवाल के अंदर, तो क्या है देखिए टू ऑफ एट, तो यहाँ ऑफ को गुणा में बदलेंगे, दो गुणा आठ भाग तीन है ऐसे कैसे, पाँच तीन पंद्रह और चार उन्नीस बटे पाँच भाग x माइनस नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और सात कितने होते हैं, छत्तीस और सात तैंतालीस बटे नौ बराबर नौ छः की चौवन, चौवन और आठ कितने होते हैं यहाँ पर बासठ हो जाएंगे, बासठ बटे नौ आ जाएगा। ठीक है, ये ध्यान रखना। अब मुझे बताओ यहाँ पर क्या आ जाएगा, आठ दूनी सोलह भाग तीन और उन्नीस बटे पाँच गुणा में एक बटा एक्स माइनस तैंतालीस बटे नौ, ये आएगा बराबर बासठ बटे नौ। ठीक है, अब मुझे बताओ यहाँ पर सोलह बटे तीन रहेगा, ठीक है, मेरे पास आएगा उन्नीस बटे पाँच एक्स, ये उस तरफ जाएगा, क्या आ जाएगा बराबर बासठ बटे नौ प्लस तैंतालीस बटे नौ, ये आ जाएगा। तो सोलह बटे तीन आ जाएगा प्लस उन्नीस बटे पाँच एक्स आएगा बराबर नौ एलसीएम आ ही जाएगा, तो कितना आ जाएगा पाँच, एक सौ पाँच, कितना आ जाएगा एक सौ पाँच, ये हो जाएगा। ठीक है, अब मुझे बताओ यहाँ से उन्नीस बटे पाँच एक्स बराबर एक सौ पाँच बटे नौ माइनस सोलह बटे तीन। तो उन्नीस बटे पाँच एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा नौ। ठीक है, तो कितना आ जाएगा एक सौ पाँच, तीन तिया नौ, सोलह ती अड़तालीस। तो उन्नीस बटे पाँच एक्स बराबर क्या आ जाएगा नौ। मुझे बताओ एक सौ पाँच में से अड़तालीस गए तो आठ सात बच गए, और ये आ जाएगा क्या हो जाएगा, पंद्रह में से आठ गए तो सात आएगा, और नौ में से चार गए तो क्या आएगा पाँच, ये बचेगा मेरे पास। ठीक है, तो अब हम लोग इसको काटेंगे तो गुन्नी दुना अड़तीस गुन्नी सत्तावन, तीन से तीन तिया नौ। अब बताओ मुझे ये बताओ यहाँ से मुझे x का मान चाहिए। ठीक है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो तीन बराबर पाँच एक्स होता है, x बराबर क्या हो जाएगा तीन बटे पाँच। तो x का जो मान आया वो तीन बटे पाँच रहेगा। कौन सा ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला जो सवाल है वो देखिए यहाँ पर। अब मुझे बताओ ऑफ का मतलब गुणा होता है, तो मैं लिखूंगा तीन बटे पाँच, पाँचों का बीस और चार चौबीस बटे पाँच गुणा में पाँच बटे सोलह प्लस दो बटे तीन भाग आठ बटे पंद्रह, पाँच एकम पाँच और एक छः बटे पाँच, ये गुणा है, छः बटे पाँच माइनस एक बटे चार गुणा तीन बटे चार, चार एकम चार और एक पाँच, ये आ जाएगा भाग पाँच बटे चार। ऑफ का मतलब क्या हुआ गुणा दो बटे पाँच, पाँच से पाँच कट जाएगा, दो एकम दो, दो दूनी चार, ये बचेगा एक बटे दो, ये आ जाएगा। बताएं क्या लिखूंगा, तीन बटे पाँच, ठीक है, और भाग, अब हम लोग इसको काटेंगे, पाँच से पाँच काटेंगे, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, तीन बटे दो आ जाएगा, प्लस दो बटे तीन और भाग आठ बटे पंद्रह गुणा छः बटे पाँच माइनस एक बटे चार गुणा तीन बटे चार, और ये आ जाएगा मेरे पास यहाँ पर एक बटा दो आ जाएगा। कितना आ जाएगा, एक बटा दो आ जाएगा, एक बटा दो आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब मुझे बताओ यहाँ पर भाग आ रहा है, यहाँ पर भाग पर तीन बटे पाँच, भाग का मतलब गुणा दो बटे तीन प्लस दो बटे तीन क्या आएगा गुणा पंद्रह बटे आठ गुणा छः बटे पाँच माइनस एक बटे चार गुणा तीन बटे चार गुणा दो बटा एक, ये रहेगा। इतना कर लीजिए। अब जो करता है काट दीजिए, क्या आएगा दो बटे पाँच ये करता है तीन पंजे पंद्रह और दो चौक आठ, पाँच से पाँच कट जाएगा, दो से काटेंगे तो तीन आएगा और दो आएगा, तीन बटे दो बचा, तीन बटे दो बच गया। माइनस इसको भी हम लोग काटेंगे यहाँ तो और तो करता नहीं, दो से काटेंगे दो दूनी चार, तो तीन बटे आठ आया है, तीन बटे आठ, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ से आप लोग जब इसको हल करते हैं तो एलसीएम कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा एलसीएम, पाँच आठ चालीस, आठ दूनी सोलह, बीस तिया साठ, आठ पंजे चालीस, पाँच ती पंद्रह, तो जो कुल मिला के है पंद्रह कम करूँगा, पंद्रह ती पैंतालीस और पैंतालीस और सोलह मुझे लगता है यहाँ पर इकसठ बटे चालीस हो जाएगा, और इकसठ बटे चालीस मतलब कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, तो देखिए इस सवाल को करेंगे हम लोग पिचासी भाग ऑफ का मतलब गुणा, सत्रह चौको अड़सठ, पैंसठ भाग ऑफ का मतलब गुणा, तेरह दुना छब्बीस, चौदह गुणा उन्नीस में से पच्चीस गए तो माइनस का छः भाग बारह माइनस दस ऑफ दो बटे तीन। यहाँ आ जाएगा पिचासी बटे अड़सठ, पैंसठ बटे छब्बीस और चौदह गुणा माइनस का छः बटे में कितना आ जाएगा बारह माइनस का दस ऑफ दो बटे तीन, ठीक है। सत्रह से काटूंगा, सत्रह पाँच पिचासी, सत्रह चौको अड़सठ, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह दूना छब्बीस, छः दूनी बारह, दो से काटेंगे माइनस का माइनस किसका हो जाएगा प्लस का सात, दो से काटेंगे सात, ये माइनस का चिंता इसलिए माइनस का प्लस का हो जाएगा, माइनस का दस, ठीक है, ऑफ दो बटे तीन। हम लोग और हल करेंगे पाँच बटे चार और ये पाँच बटे दो माइनस के तीन ऑफ दो बटे तीन। थोड़ा और हल करेंगे हम लोग यहाँ पर पाँच बटे चार माइनस तीन दूनी छः, छः में से पाँच गए तो माइनस का एक बटे दो ऑफ दो बटे तीन, ठीक है। ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा, ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो मुझे बताओ यहाँ पर क्या निकला बताओ, पाँच बटे चार माइनस का माइनस का एक बटा दो गुणा दो बटे तीन, ठीक है। चलिए दो से दो कट जाएगा यहाँ पर तो क्या हो जाएगा पाँच बटे चार प्लस एक बटे तीन, यहाँ पर जो आ जाएगा एलसीएम आ जाएगा, कितना आ जाएगा बारह, कितना आएगा चार ती बारह, पाँच ती पंद्रह, तीन चौक बारह चार, कितना आ जाएगा उन्नीस बटे बारह आएगा। इसके यहाँ पर जो आंसर आएगा वो उन्नीस बटे बारह आएगा।
इसमें ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा दो बटे पाँच, ऑफ मतलब गुणा सात दूनी चौदह और एक पंद्रह बटे दो भाग तीन बटे चार माइनस तीन बटे चार, दो एकम दो और एक तीन, तीन बटे दो भाग चार दूनी आठ और एक नौ, नौ बटे चार, ये आ जाएगा पाँच दूनी दस और एक ग्यारह बटे दो भाग तीन तिया नौ, दस ग्यारह बटे तीन ऑफ तीन बटे आठ। ठीक है, मुझे बताएं सबसे पहले पाँच से काटेंगे पाँच तीन पंद्रह, दो से काटेंगे दो दूनी एक, ये आ जाएगा। तो यहाँ पर अब भाग को हल करना है अपने को, तो तीन गुणा चार बटे तीन हो जाएगा। ठीक है, तीन गुणा चार बटे तीन हो जाएगा। आगे देखिए माइनस यहाँ पर क्या आ जाएगा, देखिए यहाँ पर, यहाँ पे आ जाएगा माइनस का तीन बटे चार और गुणा तीन बटे दो, और भाग को गुणा में बदलेंगे तो चार बटे नौ आ जाएगा। बटे में देखिए यहाँ ग्यारह बटे दो है ही है, ऑफ का मतलब गुणा होता है, तीन से तीन कट जाता है, भाग ग्यारह बटे आठ आएगा। तीन से तीन कट जाएगा, चार माइनस और यहाँ चार से चार कट जाएगा, तीन से तीन तिया नौ कट जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा, एक बटे दो बचेगा। नीचे बचेगा ग्यारह बटे दो गुणा आठ बटे ग्यारह, ये आ जाएगा। मुझे बताओ ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा, चार दूनी आठ, सात बटे दो बचा, नीचे क्या बचा, दो चौक आठ, चार बचा, दो नीचे आएगा तो क्या आ जाएगा, सात बटे आठ आएगा। सात बटे आठ का मतलब कौन सा आंसर आएगा, सी ऑप्शन आएगा। अगला जो सवाल है वो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर फिर से वही कार्य करना है, पहले इनको हल कर लेते हैं हम लोग। एक काम करते हैं, एक बटे सात माइनस एक बटे आठ, बताओ एलसीएम क्या आएगा, आठ छप्पन आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर सातों आठों छप्पन आठ, सातों आठों सातों छप्पन सात, यानी एक बटे छप्पन आया। एक बटे सात प्लस एक बटे आठ क्या आएगा, एलसीएम छप्पन आएगा। सातों आठों छप्पन, आठों सातों छप्पन, कितना आ जाएगा, पंद्रह बटे छप्पन आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर अब हम लोग सोल्व कर सकते हैं, क्या कर लेंगे बताओ, चार बटे पाँच भाग चार तीन बारह और तेरह, तेरह बटे चार, ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा। ठीक है, आठ बटे तेरह। ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा, देखिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक बटे छप्पन और पंद्रह बटे छप्पन।
ठीक है, सात चौक अट्ठाईस और दो तीस, तीस बटे सात प्लस तीन बटे पाँच, ये रहेगा। ठीक है, और यहाँ पर क्या आएगा देखिए, यहाँ पर चार बटे पाँच आया, भाग तेरह बटे चार आया। ऑफ को किसमें बदलूंगा, गुणा में, क्या आ जाएगा आठ बटे तेरह माइनस छप्पन से छप्पन कट गया, एक बटे पंद्रह। ठीक है, और यहाँ आ जाएगा गुणा में तीस बटे सात प्लस तीन बटे पाँच, ये आ जाएगा। ठीक है, तो अब मुझे बताएं यहाँ से आगे देखेंगे तो यहाँ क्या आएगा, तेरह से तेरह कट जाएगा, चार दूनी आठ आ जाएगा, चार बटे पाँच आ जाएगा। और भाग का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा आ जाएगा, भाग का मतलब गुणा एक बटे दो। ठीक है, तो पंद्रह दूना तीस आ जाएगा और दो बटे सात आ जाएगा, प्लस सात तीन बटे पाँच आ जाएगा, ये आ जाएगा। दो से काटूंगा, दो दूनी चार, दो बटे पाँच माइनस दो बटे सात प्लस तीन बटे पाँच, क्या आएगा एलसीएम बताएं। यहाँ पर एलसीएम कितना आ जाएगा, यहाँ पर पैंतीस आ जाएगा, पाँच सात पैंतीस, सात दूनी चौदह, सात पंजे पैंतीस, पाँच दूनी दस, पाँच सात पैंतीस, सात तिया इक्कीस। ठीक है, तो चौदह और इक्कीस कितना आ जाएगा बताओ, यहाँ पर पैंतीस माइनस दस बटे पैंतीस आना चाहिए। ठीक है, तो पैंतीस में से दस गए तो कितना आएगा, पच्चीस बटे पैंतीस, ये आएगा पच्चीस बटे पैंतीस आएगा। पाँच से काटेंगे पचम पच्चीस, पाँच सात पैंतीस, पाँच बटे सात, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, ये आ जाएगा, ये ब्रैकेट हो ही गया। इक्कीस में से पच्चीस गए तो क्या बचेगा, माइनस के चार, माइनस के चार बचेंगे। तो मुझे बताओ साठ भाग बटे में सोलह आ जाएगा, गुणा में दो, यहाँ आ जाएगा छिहत्तर, ऑफ का मतलब क्या आएगा उन्नीस, पाँच पचानवे, पंद्रह भाग आठ गुणा माइनस के चार माइनस के तीन भाग तिरपन। ठीक है, और देखिए यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ से काटेंगे चार से काटेंगे, चार से काटेंगे पंद्रह, चार चौक सोलह, पंद्रह दूना तीस, दो दूनी चार, कितना आ जाएगा पंद्रह बटे दो। ठीक है, और गुनी चौक छिहत्तर गुनी पाँच पचानवे, गुनी चौक छिहत्तर गुनी पाँच पचानवे, ये हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा, मुझे बताओ पंद्रह भाग आठ पंद्रह भाग आठ, ये रहेगा क्या? बिल्कुल रहेगा, क्योंकि इसके बाद में हमें ऑफ के बाद में देखिए क्या आएगा, ऑफ के बाद में या तो आ ही चुका, ऑफ के बाद में भाग ही हल करना था, तो क्या आठ का भाग पंद्रह में देंगे तो कैसे लिखेंगे, यहाँ पर पंद्रह बटे आठ लिखूंगा, गुणा में माइनस के चार लिखूंगा, माइनस के तीन भाग तिरपन है, इसका इतना कर लिया। इसके बाद में पंद्रह बटे दो लिखूंगा यहाँ पर, यहाँ पर देखिए चार से काटेंगे, चार दूनी आठ, ये आ जाएगा, तो चार बटे पाँच माइनस पंद्रह बटे दो माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा, माइनस का तीन आएगा, भाग तिरपन है ही है। इसके बाद में पंद्रह बटे दो ऐसे कैसे रहेगा, और यहाँ पर क्या आ जाएगा देखिए, अगर आप लोग सोल्व करते हैं तो एलसीएम आ जाएगा आपके पास दस, पाँच दूनी दस, आठ आ जाएगा, दो पंजे दस, पंद्रह पाँच पिचहत्तर, माइनस का तीस आ जाएगा, भाग तिरपन, ठीक है। तो पंद्रह बटे दो माइनस ये हो जाएगा तीस कम कर दूंगा, कितना आ जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस और आठ कितने हो जाएंगे यहाँ पर, पैंतालीस और आठ कितने हो जाएंगे तिरपन, बटे में क्या आएगा दस, तिरपन, ठीक है। यहाँ पर आएगा पंद्रह बटे दो माइनस तिरपन बटे दस गुणा में एक बटे तिरपन, ये मेरे पास रहेगा। तिरपन से तिरपन कट जाएगा, पंद्रह बटे दो आएगा, माइनस का एक बटे दस आ जाएगा। एलसीएम कितना आएगा दस, दो का भाग देंगे पाँच, पाँच पंद्रह पाँच पिचहत्तर, दस का भाग देंगे एक, कितना आ जाएगा चौहत्तर बटे दस आ जाएगा। यानी कुल मिला के सात सही, देखिए इसको काटेंगे भी हम लोग यहाँ पर, ठीक है, सैंतीस बटे पाँच कितना आ जाएगा, पाँच सात पैंतीस, दो बट सात सही दो बटे पाँच, सात सही दो बटे पाँच, सात सही दो बटे पाँच, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा। ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा। जीरो पॉइंट दो गुणा दो प्लस एक बटे दो भाग दो गुणा दो से दो कट जाएगा, पाँच हो जाएगा, माइनस का एक पॉइंट पाँच प्लस यहाँ आ जाएगा तीन गुणा एक बटे तीन, भाग को कैसे बदलेंगे गुणा में, तीन बटे दो आ जाएगा, माइनस दो बटे पाँच ये आ जाएगा। क्लियर है। अब मुझे बताओ यहाँ से ये हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर गुणा दो से तो दो कट ही चुका था, यहाँ पाँच आ ही चुका था, भाग को हल करना, जीरो पॉइंट दो गुणा दो प्लस एक बटा दो, भाग को गुणा में बदलेंगे तो एक बटे दो प्लस पाँच माइनस एक पॉइंट पाँच प्लस तीन गुणा एक बटे तीन, सॉरी इसको हल कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर, तीन से तीन कट जाएगा तो क्या बचेगा, तीन बटे तीन बटे दो बचेगा, कितना बचेगा, तीन बटे दो बच जाएगा, माइनस का देखो तीन से तीन कट गया, तीन बटे दो बच गया, माइनस का दो बटे पाँच और लिख दीजिए। अब हल करेंगे यहाँ पर, तो हल तो होता नहीं, यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट चार आएगा यहाँ पर, और यहाँ पाँच बटे चार आएगा, माइनस का एक पॉइंट पाँच है। और यहाँ पर भी अगर हम लोग पॉइंटों में ही दे लेते हैं, पॉइंटों में देना नहीं है वैसे, तो एक काम करते हैं, इसको सोल्व कर लेते हैं, चार बटे, ठीक है, चार बटे दस कर लेते हैं, जिसको काटेंगे तो क्या आएगा दो बटे पाँच, और यहाँ तीन बटे दो है ही है, और यहाँ दो बटे पाँच है ही है, ठीक है, ये रहेगा यहाँ पर। तो इसको भी सोल्व कर लेंगे, दो बटे पाँच प्लस पाँच बटे चार माइनस पंद्रह बटे एक पॉइंट पाँच का मतलब क्या होता है पंद्रह बटे दस, पाँच दूनी पाँच ती पंद्रह, पाँच दूनी दस, पाँच ती पंद्रह, पाँच दूनी दस, ये लिख दूंगा, प्लस तीन बटे दो माइनस दो बटे पाँच। एलसीएम हम लोग ले लेंगे अब यहाँ पर। मुझे बताओ, वैसे तो हमें ये पता लग गया कि ये वैल्यू और ये वैल्यू तो कट गई है, याद रख लीजिए। बाकी संख्याओं का क्या ले लेंगे हम लोग, एलसीएम ले लेंगे। कितना आएगा चार, तो यहाँ पाँच आ जाएगा, दो दूनी चार छः आ जाएगा, दो दूनी चार छः आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग सोल्व करेंगे, यहाँ पर वैल्यू को हल करेंगे करेंगे। अच्छा मुझे बताओ, ये तो प्लस का होगा, ठीक है, छः प्लस का छः माइनस का कट गया, तो आंसर आएगा पाँच बटे चार। कितना आएगा पाँच बटे चार, पाँच बटे चार के यहाँ पर इस ब्रैकेट को अलग हल करेंगे, दो इंटू तीन कितना आ जाएगा छः, तो बारह भाग कितना आ जाएगा छः, और भाग आठ में से पाँच गए तो तीन, तो चौबीस भाग तीन, ये आ जाएगा छः दूनी बारह, दो आ जाएगा, और तीन आठ चौबीस आठ आ जाएगा। कितना आएगा दो बटे आठ, कितना आएगा एक बटे चार। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए मिलेंगे हम लोग अगली क्लास के अंदर, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।